हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Layer 3 Education पे। मैं हूं नागेश गहलोत। दोस्तों, आज हम लेके आए हैं आपके लिए 20 क्वेश्चन सीरीज़, जिसमें महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन मैंने किया है। अतिथि देवो भव, पहला प्रश्न है आपका, अतिथि देवो भव किस उपनिषद से संबंधित सूक्ति है? तो मित्रों, छांदोग्य उपनिषद, तैत्तिरीय उपनिषद, बृहदारण्यक या जाबाला उपनिषद। इसमें अतिथि देवो भव ये सूक्ति जो आपके ली गई है वो तैत्तिरीय उपनिषद से लिया गया है। तैत्तिरीय उपनिषद में आपके अतिथि देवो भव का जो है वो लिया गया है, तैत्तिरीय उपनिषद से लिया गया है। ठीक है, आइए अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं हम। इसके बारे में भी सॉरी सुनिए, छांदोग्य उपनिषद से जो है वो आपका सत्यमेव जयते लिया गया है। सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? छांदोग्य उपनिषद से। जबकि जाबाला उपनिषद है, इससे आपके हम पढ़ते हैं इतिहास में चार आश्रम व्यवस्था, वर्ण व्यवस्थाएं जो है वो जाबाला उपनिषद से लिया गया है। अब दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। अयादि संधि का सूत्र है, निम्न में से अयादि संधि का सूत्र कौन सा है? आदगुण वृद्रेचि इको इकोयणचि या एचोयावयाव। तो आदगुण गुण संधि का सूत्र है, वृद्रेचि वृद्धि संधि का सूत्र है, इकोयणचि यण संधि का सूत्र है, जबकि एचो याव याव ये अयादि संधि का सूत्र है। एचो याव याव अयादि संधि का सूत्र है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम, जिसमें लिखा है अभ्यंतर प्रयत्न कितने प्रकार के होते हैं। मित्रों, अभ्यंतर प्रयत्न होते हैं एक तो ईषद ईषद स्पृष्टतम, स्पृष्टतम, विवृतम, संवृतम और ईषद विवृतम, पांच प्रकार के आपके प्रयत्न बताए गए हैं। ये अभ्यंतर अभ्यंतर प्रयत्न है। ठीक है, तो कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के आपके प्रयत्न होते हैं, जो पांच प्रकार के होते हैं, मैंने बताया अभी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मूर्धा से बोले जाने वाले वर्ण कौन से हैं? ऋटुरषाणाम मूर्धा, निम्न सूत्र के द्वारा हम जो उच्चारण स्थान है उनको बोल सकते हैं, जैसे ईचुषाणाम तालु, ऋतुरसाणाम दंता, ऋटुरसाणाम मूर्धा। तो मूर्धा से बोले जाने वाले शब्द कौन कौन से हैं? ऋटुरसाणाम मूर्धा। री ट ट वर्ग के जितने भी शब्द हैं, वर्ण है, वो किसमें आएंगे? ऋटुरसाणाम मूर्धा। तो मूर्धा से बोले जाने वाले कौन कौन से? ऋटुरसाणाम मूर्धा। तो ये फर्स्ट वाला ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। अगले क्वेश्चन में है पीतः में प्रकृति प्रत्यय कौन सा होगा? पीतः में प्रकृति प्रत्यय पी धन त या पा धन त या पी धन पा धन त या पीब धन त। बताइए जल्दी से ऑप्शन लगाइए, कौन सा पीतः में कौन सा आपके?
पीत में पीत में प्रकृति प्रत्यय कौन सा होगा? तो पी धन त प्रत्यय होगा इसमें। कौन सा? पी धन त प्रत्यय। पा धन त नहीं होगा और कौन सा प्रत्यय होगा इसमें? पी धन त। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। उन्नीस को संस्कृत में क्या कहेंगे? उन्नीस को नवदश, उनविंशति या एकोनविंशति या उपयुक्त सभी? बताइए जल्दी से क्या कहेंगे संस्कृत में उन्नीस को? संस्कृत में उन्नीस को कहेंगे नवदश, उनविंशति भी कहा जाता है संस्कृत में उन्नीस को, एकोनविंशति भी कहा जाता है संस्कृत में उन्नीस को। तो ये उपयुक्त सभी, ये क्वेश्चन इसमें सही होगा आपके, उपयुक्त सभी, ये ऑप्शन इसमें सही होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्न में से अशुद्ध विकल्प को चुनिए। अशुद्ध विकल्प कौन सा है इसमें? जल्दी से ऑप्शन लगाइए। अशुद्ध विकल्प को चुनिए। शोक का आनंद होगा या महायोगी, महाभोगी, रुग्ण, अरुग्ण, मलिनम या पवित्रम। इसमें इसमें से आपको इनके विलोम कौन से में नहीं दिया गया है ये बताना है आपको। ठीक है, तो रुग्ण, रुग्ण है इसका अरुग्ण नहीं होगा, रुग्ण का स्वस्थ होगा। ठीक है, अरुग्ण नहीं आएगा इसमें, ये ऑप्शन इसमें गलत दिया गया है, अशुद्ध दिया गया है। रुग्ण का स्वस्थ होगा, अरुग्ण नहीं होगा। और शोक का आनंद होगा, महायोगी का महाभोगी होगा और मलिनम का पवित्रम होगा। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। इसमें दिया गया है त वर्गस्य उच्चारण नास्ति, उच्चारणम अस्ति। त वर्ग का उच्चारण स्थान, उच्चारण है, उस उच्चारण स्थान कहाँ से लिया गया है? त वर्ग का उच्चारण स्थान कहाँ से है? ठीक है, त वर्ग में आपका सही होगा दंत। दंत से, जैसे कि त, थ, द, ध, ये आपके दंत से बोला जाता है, इसलिए इसमें ऑप्शन आपका दंत सही होगा। ओष्ठ नहीं होगा, तालु नहीं होगा, कंठ नहीं होगा, इसमें दंता सही होगा। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। व का उच्चारण स्थान कौन सा है? व का उच्चारण स्थान बताइए जल्दी से। व का उच्चारण स्थान बताइए जल्दी से। दंत, दंतोष्ठ आएगा, ओष्ठ आएगा या तालु आएगा? व का उच्चारण कौन सा है? व का उच्चारण आएगा आपके दंतोष्ठ। क्या आएगा? दंतोष्ठ। दंतोष्ठ से व का उच्चारण होता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। अंतस्थ वर्ण कौन कौन से हैं? अंतस्थ वर्ण कौन कौन से हैं? अंतस्थ वर्ण कौन कौन से हैं? अंतस्थ वर्ण आपके दिए गए हैं, एक तो श, श, स, ह, या फिर य, र, ल, व, श श स, श, ल, व या फिर प, फ, ब, भ। तो आपको लगाना है इसमें अंतस्थ वर्ण कौन कौन से हैं? य, र, ल, व, ये अंतस्थ वर्ण के अंतर्गत आते हैं आपके। कौन से? य, र, ल, व, ये आपके अंतस्थ वर्ण है। अब ग्यारहवा क्वेश्चन है, ह्रस्व स्वर है। ह्रस्व स्वर कितने हैं ये बताना है आपको, पाँच, छः, सात या आठ। ह्रस्व स्वरों की संख्या कितनी है? पाँच होते हैं ह्रस्व स्वर। ह्रस्व स्वर कितने होते हैं? पाँच होते हैं। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? स्पर्श व्यंजन बताना है आपको। स्पर्श हम्म बारहवां क्वेश्चन है आपका, स्पर्श व्यंजनों की संख्या होती है। स्पर्श व्यंजन कौन कौन से हैं? मैंने मैं आपका ऑप्शन रख रहा हूँ सामने, पच्चीस, बीस, चौबीस या इक्कीस। तो आपको पता हो तो स्पर्श व्यंजन स्पर्श व्यंजन होते हैं वो पच्चीस होते हैं। क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, प वर्ग और क वर्ग, च वर्ग, ट वर्ग, त वर्ग और प वर्ग, ये आपके स्पर्श व्यंजन होते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। बाह्य प्रयत्न कितने प्रकार के होते हैं? बाह्य प्रयत्न एक तो होते हैं अभ्यंतर प्रयत्न और एक होते हैं बाह्य प्रयत्न। तो बताइए बाह्य प्रयत्न कितने प्रकार के होते हैं? नौ, सात, पंद्रह या ग्यारह। कितने प्रकार के होते हैं बाह्य प्रयत्न? बाह्य प्रयत्न होते हैं वो ग्यारह प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? ग्यारह प्रकार के होते हैं। बाह्य प्रयत्न ग्यारह प्रकार के होते हैं। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। चौदह, विवृत केशाम स्यात्। विव्रत विवृत कैसे होते हैं? व्यंजन होते हैं, उष्णानाम होते हैं, स्वराणाम होते हैं या अंतस्थनाम होते हैं। तो ये स्वराणाम होते हैं। ठीक है, व्यंजन स्वराणाम। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रत्याहार संज्ञा विधायक सूत्र है। प्रत्याहार संज्ञा विधायक सूत्र जो है वो कौन सा है? आदिरंत्यन सहायता। प्रत्याहार संज्ञा का विधायक सूत्र कौन सा है? आदिरंत्यन सहायता। इन सूत्रों में से प्रत्याहार जो प्रत्याहार का जो बोध कराता है वो है आदिरंत्यन संहिता। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भाषा कौशल के प्रकार कितने हैं? भाषा कौशल के कितने प्रकार होते हैं? भाषा कौशल के दो प्रकार होते हैं या तीन प्रकार होते हैं या चार प्रकार होते हैं या पांच प्रकार होते हैं। तो भाषा कौशल के कितने? चार प्रकार होते हैं। सुनना पहला पहला जो प्रकार है, पहले जो बच्चा सीखता है वो पहले सुनता है, फिर उसके बाद भाषण, पठन और लिखन, ये चार कौशल होते हैं भाषा कौशल के।
अब अगला क्वेश्चन है आपके, नाटक को किसके अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है? श्रव्य साधन, दृश्य श्रव्य साधन, दृश्य श्रव्य दोनों या फिर उपयुक्त सभी। तो आपके इसमें ऑप्शन ऑप्शन है दृश्य श्रव्य, दृश्य साधन, श्रव्य साधन और तीसरा है दृश्य श्रव्य साधन। तो इसमें आएगा आपके दृश्य श्रव्य साधन। नाटक जो है उसको हम देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं, तो ये दृश्य और श्रव्य दोनों हैं। अब अठारहवां क्वेश्चन है, शब्दावली को वर्गीकृत करके सरल संस्कृत भाषा का रूप प्रस्तुत करते हैं। कौन करते हैं? भंडारकर करते हैं, हर्बर्ट करते हैं, दोनों करते हैं या कोई इनमें से कोई नहीं। तो अपने ऑप्शन आपके सामने चारों दे रखे हैं, इनमें से कौन सा? भंडारकर जो है वो शब्दावली को वर्गीकृत वर्गीकृत करके सरल संस्कृत भाषा का रूप प्रस्तुत करते हैं। भंडारकर विधि में हम सरल संस्कृत भाषा को प्रस्तुत करते हैं। ठीक है, हर्बर्ट में नहीं आएगा, हर्बर्ट का क्या है, पंचपदी आएगी हर्बर्ट की, जबकि भंडारकर विधि है वो सरल संस्कृत भाषा का रूप प्रस्तुत करती है। आपका अगला क्वेश्चन है, इवान पावलोव ने रिसर्च किया, काई पे किया था इवान पावलोव ने रिसर्च? बिल्ली पे किया था, कुत्ते पे किया था। उन्नीसवां क्वेश्चन है, इवान पावलोव ने रिसर्च किया बिल्ली पर, कुत्ते पर, छिपकली पर या सभी पर। ठीक है, तो इसका ऑप्शन आएगा कुत्ते पर, पावलोव ने कुत्ते पर रिसर्च किया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका बीसवां क्वेश्चन है, अनुनासिक वर्ण हैं, अनुनासिक वर्ण कौन कौन से हैं? अनुनासिक वर्ण कौन कौन से? सात, छः, आठ या पाँच। तो अनुनासिक यम गणनम आपके अनुनासिक वर्ण हैं जो पाँच है। यम गणनम अनुनासिक जो नासिका द्वारा उच्चारित होते हैं वो अनुनासिक वर्ण कहलाते हैं और यम गण नम पाँच आपके अनुनासिक वर्ण हैं। तो ये थे आपके 20 महत्वपूर्ण क्वेश्चन की सीरीज। और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करके हमें बताएं और अधिक से अधिक शेयर करें। कल से हम 30 क्वेश्चन की सीरीज शुरू कर रहे हैं, तो वीडियो कैसा लगे मित्रों ज़रूर बताना।